नमस्कार, स्वागत है आपका CNEWS BHARAT में और मैं हूं आपके साथ ज्योति श्रीवास्तव। क्रिप्टो कॉइन हमारे देश में वैध नहीं, उसके बावजूद क्रिप्टो कॉइन का मकड़ जाल देश में बढ़ता जा रहा है। ये कौन लोग हैं जो सरकारी एजेंसियों की नाक के नीचे अपना गोरख धंधा चला रहे हैं और लोगों को अपनी ठगी का शिकार बना रहे हैं? ऐसा ही एक मामला उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ का है, जहां मिथिलेश सिंह नाम की महिला को क्रिप्टो कॉइन के नाम पर ठग लिया गया। उस महिला द्वारा मुकदमा दर्ज कराया गया। पीड़ित महिला का कहना है कि मुकदमा दर्ज होने के बावजूद आज वो महिला दर दर भटकने को मजबूर है। महिला का कहना है कि मुकदमा लिखाने के बावजूद कार्यवाही के नाम पर खाना पूर्ति हो रही है। ये लोग पूरा गिरोह बनाकर लोगों से ठगी कर रहे हैं और अब तक 100 करोड़ से ज्यादा की ठगी कर चुके हैं। आखिर क्या है ये पूरा मामला, उस महिला मिथिलेश सिंह की जुबानी ही जानते हैं।
मैं Mithilesh Singh, president of Mithilesh foundation. मैं पिछले 6-7 सालों से समाज सेवा कर रही हूँ और मैं 2007 से इन्वेस्टमेंट करती आ रही हूँ। मेरा सोर्स ऑफ इनकम ही एक इन्वेस्टमेंट ही है। और अभी हमने 2021 में रूबी करेंसी में पैसा लगाया और इन्होंने हमें बहुत कन्विंस किया और गवर्नमेंट की वेबसाइट का यूज़ करके इन्होंने हमें मोटिवेट किया कि ये एक लीगल करेंसी है।
किन्होंने?
समीर केसरी ने।
समीर केसरी।
हाँ, समीर केसरी ने जूम मीटिंग में भी गवर्नमेंट की वेबसाइट का यूज़ किया और केवाईसी करवाई, तो हम लोगों का विश्वास पूरी तरीके से जीत लिया कि ये एक एथिकल कॉइन है। और केवाईसी में 30% टैक्स देने की भी बात हुई, तो हम लोगों को कहीं से भी डाउट नहीं हुआ कि हम किसी फेक करेंसी में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। और इन्होंने कहा कि हमारा, और इन्होंने गवर्नमेंट ब्लॉकचेन की बात की कि हमारे गवर्नमेंट के साथ ब्लॉकचेन मेरा, आ, मैं गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट अपने ब्लॉकचेन पे करूँगा। और दूसरी चीज़ इन्होंने ये भी बताया कि ये सॉफ्टवेयर डेवलपर है, ब्लॉकचेन डेवलपर है, ये पेशे से इंजीनियर है। इन्होंने गौर ब्राज़ील गवर्नमेंट के साथ इन्होंने हैकर का भी काम किया है। तो हम लोग मोटिवेट हो गए इनकी इन बातों में आकर कि एक रियल करेंसी। इन्होंने ये भी वादा किया कि हमारा ये रूबी करेंसी ये भविष्य का बिटकॉइन होगा और इसकी वैल्यू आज 38 साल के लिए इन्होंने अपना 2038 तक के लिए इन्होंने अपना प्रोजेक्ट बताया कि ये हमारा कॉइन है। और बाद में पता चला हमें, मैंने 6 सीरीज़ में इन्वेस्टमेंट किया। सितंबर में मैंने ये ट्रिप के बहाने पैसे लेते थे, ये बोलते थे कि 1 लाख का कॉइन लेने पर गोवा ट्रिप फ्री है। तो मैंने सितंबर में 1 लाख का कॉइन परचेज़ किया सितंबर गोवा ट्रिप के लिए। फिर इन्होंने अक्टूबर में चौकी धानी का ट्रिप बनाया, उसमें 2 लाख का इन्वेस्टमेंट लिया।
और ईशानिका होटल में इन्होंने सेमिनार किया था और वहीं पर ही हमने समीर केसरी के हाथ में ही पैसे दिए थे और वहीं पे मुझे कॉइन दिए गए थे। उसके बाद मैंने उसी सीरीज़ में नवंबर में, दिसंबर में, जनवरी और फरवरी छः मंथ हमने पैसे इनको दिए। इन्होंने बोला था कि तीन महीने में आपका कॉइन विड्रॉल के विड्रॉल वॉलेट में आ जाएगा और रेगुलर आप विड्रॉल ले सकते हैं। एक वॉलेट में विड्रॉल वॉलेट, इन्होंने कहा था कि इस विड्रॉल वॉलेट से आप रेगुलर विड्रॉल लेते रहेंगे। तो उस समय हम मोटिवेट हो गए और हमने इन्वेस्टमेंट कर दिया। छः महीने में हमें पता चल गया कि समीर केसरी बहुत बड़ा फ्रॉड है। पहले भी वो चिट फंड की कंपनी, आरडीएफडी की कंपनियां, छः सात कंपनियां जो हमने आ, अपने एफआईआर में दी हुई हैं, छः सात कंपनियां बना के पहले भी बहुत बड़ा फ्रॉड कर चुका था।
कितना इन्वेस्टमेंट आप द्वारा किया गया?
मेरा दस लाख नब्बे हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, छः सीरीज़ में मैंने इन्वेस्टमेंट किया है। और बाद में पता चला कि ये बहुत बड़ा फ्रॉड है, ये 2011 से छः सात कंपनी बना चुका है और सारी कंपनियों की डिटेल हमने दे दी है आईओ को। और उस कम उस फ्रॉड में ये 2016 में मध्य प्रदेश जेल में भी गया है और तीन चार साल ये जेल में रहा है और 2020 में जेल से निकला है। फिर इसने एक फ्रॉड किया और आज करीब 100 करोड़ की ठगी कर चुका है। ये 2023 अप्रैल में एक तरीके से ठगी करके दुबई भाग चुका था, लेकिन दुर्भाग्य से दुबई में इसके ऊपर एक एफआईआर हो गई और एफआईआर होने की वजह से ही दुबई से फिर हिंदुस्तान भाग आया और अभी फिर इसने एक कूट रचित पासपोर्ट तैयार किया है, फिर ये ठगी करके भागने, विदेश भागने की उसमें है। ये डिप्टी एसपी दीपक कुमार, कुमार सिंह ने भी अपने प्रेस नोट में ये चीज़ मेंशन की है। एक साल से वो इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे।
कितना लोगों को ठग चुका अब तक आपके मुताबिक?
जी, करीब ये हमारे हिसाब से तो सौ करोड़ से ऊपर की ठगी कर चुका है और एफआईआर होने के बाद भी ये इसके सेमिनार्स, इसके प्रेस कॉन्फ्रेंसेस चलते रहे।
कितना लोगों को ठगी कर चुका है अब तक?
मैंने पुलिस को सारी सूचना भी दी कि देखिए मैंने 20 तारीख को मेरी एफआईआर हुई है, 20 अगस्त को, और 30 अगस्त को इसने मेगा शो किया, बहुत बड़ा कॉन्फ्रेंस किया इसने 10,000 लोगों का कोलकाता में। मैंने इस बात की सूचना भी दी पुलिस को, लेकिन पुलिस ने कुछ नहीं किया। उसके बाद इसने दिल्ली में बोर्ड मीटिंग की, एलिट क्लब की मीटिंग की, उसका भी इंफॉर्मेशन, क्योंकि अब जैसा कि हमें पुलिस बताती थी कि हमारे ये सीडीआर पे और ये सर्विलांस पे लगा हुआ है, लेकिन तब भी, भी हमने इन्फॉर्मेशन देती रही इन सभी को, क्योंकि जूम मीटिंग में डेली अटेंड करती थी, जूम मीटिंग में मुझे सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती थी इन लोगों की। और हमने फिर उसके बाद इन्होंने गोवा में भी एक लीडरशिप प्रोग्राम किया।
एफआईआर होने के बाद। फिर अभी इन्होंने रिसेंटली अभी भी इनकी मीटिंग चल रही है, एफआईआर होने के बाद भी लूट जारी है और लगातार ये लूट रहा है।
कौन कौन लोग ऐसे शामिल हैं?
इसमें मेन रोल है एम के राय का, अभिषेक गुप्ता का, आर के मौर्य का और आर के निषाद है, डिम्पल है, वो इसकी इसकी रूबी कम्युनिटी की विमेन विंग की अध्यक्ष भी है वो, रितु है, जो लोग फ्रंट पर सपोर्ट कर रहे हैं, शशि कुमार तिवारी हैं। और इसने अपनी जो कंपनी बनाई है बिट फाउंटेन सीटीएस कोला एक्सचेंज, उसमें भी इसने डायरेक्टर उन लोगों को बनाया है, रामचरित मुंडा और रामभजन मुंडा को। और हमारी एफआईआर के बाद भी मुझे पुलिस ने कोई सेटिस्फैक्ट्री रिस्पांस नहीं दिया। मैं 45 दिन में हमारी उन्होंने एक स्टेटमेंट तक नहीं लिया। फिर विवेचना मैंने ट्रांसफ़र कराने के लिए साइबर क्राइम में भेजी, वहाँ पे भी उन्होंने 45 दिन तक हमको गोल गोल घुमाते रहे कि आपकी ट्रांसफ़र हो रही है, ट्रांसफ़र हो रही है। मेरा इतना हैरेसमेंट हो चुका है, मैं दौड़ते दौड़ते थक गई हूँ, मुझे कोई सेटिस्फैक्ट्री अब तक रिस्पांस नहीं मिला है। हाँ, बहुत मुश्किल से ये समीर केसरी अंदर गया है, लेकिन मुझे कोर्ट में भी जाकर वो नहीं लग रहा है कि मुझे न्याय मिलने की कोई उम्मीद नहीं दिखाई दे रही है और नहीं लग रहा है कि इसके फ्रॉड को स्टॉप करना चाहता है प्रशासन। और बहुत दुख की बात है कि योगी सरकार में, जहाँ पे कानून व्यवस्था के लिए योगी सरकार डेली अपना स्टेटमेंट दे रहे हैं और उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था के लिए निरंतर प्रयास कर रहे हैं, और इस सरकार में भी हमको न्याय मिलने की कोई उम्मीद नहीं दिखाई दे रही है।
क्या जाती क्या मांगे आपकी?
मेरी मांग यही है कि इस ठग के सभी गिरोह को, जितने भी लोग फ्रंट पे आकर काम कर रहे हैं, जो लोग प्रमोट कर रहे हैं इस कॉइन को, जो लोग कॉइन को पी टू पी बेच रहे हैं, उन सभी लोगों को पकड़ा जाए और इस ठगी के बंद किया जाए। अभी 100 करोड़ का ठगी इसने किया है और आगे हजारों करोड़ की ठगी करे, करेगा। पिछले 4 सालों से ये क्रिप्टो के नाम पर, फेक कॉइन के नाम पर ठगी कर रहा है।
फिलहाल इस खास रिपोर्ट पर बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए CNEWS BHARAT.